जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनावों में इंडिया गठबंधन ने कमाल कर दिया और मेन हीरो बन के निकले हैं उमर अब्दुल्ला। देखिए, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने वहां पर वो सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। और अगर मैं हरियाणा विधानसभा चुनाव की बात करती हूं तो देखिए BJP ने चौंका दिया। सारे Exit Poll कह रहे थे कि इस बार Congress की सरकार बनने वाली है, लेकिन उलट हो गया है, BJP ने सबको चौंका दिया है। और अब Congress ये कह रही है कि EVM में बेईमानी के आरोप लगा रही है Congress. आपको सब कुछ मैं बताने वाली हूं। और देखिए एक बार फिर से Exit Poll फेल हो गए हैं और अब भारत में क्या बड़ा खेला होने वाला है, क्योंकि इसके तार अब जो आगामी चुनाव है उससे भी जुड़ते हुए दिख रहे हैं और कई सारे पॉलिटिकल संदेश आपको देने की कोशिश की जा रही है जो आपको समझना है। Rimjhim Ke 5 Points में देखिए क्या है जम्मू कश्मीर और हरियाणा के फाइनल नतीजे, दूसरा हरियाणा के VIP चेहरों और सीटों पर आखिरकार क्या हुआ है, तीसरा किन कारणों से पलटे हैं जम्मू कश्मीर के नतीजे, चौथा हरियाणा के नतीजे में ये इतना बड़ा उलटफेर आखिरकार कैसे हो गया, पांचवा Exit Poll कितने सही और पिछले चुनावों में क्या हुआ। देखिए आपको पता है Exit Poll एक बार फिर से पलट चुके हैं और अब जो है अब आगे क्या होने वाला है, आगे के समीकरण क्या होने वाले हैं, ये हम देखने वाले हैं। नमस्ते, मेरा नाम Rimjhim Jethani है और आप Rimjhim Ke 5 Points देख रहे हैं। सबसे पहले देखिए इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट में आपको बता रही हूं, हरियाणा का फाइनल आंकड़ा आ चुका है। BJP 49, Congress 36, आईएनएलडी 2 और इंडिपेंडेंट के पास 3। और आप ये डिफरेंस देख रहे हैं, सुबह तक जब रुझान थे तो Congress आसमान पे थी, तब से ही जश्न मनने शुरू हो गए थे, लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया वैसे वैसे BJP बढ़ती गई। और अब देखिए हरियाणा, जो कि राज्य ऐसा जिसमें लगभग सभी लोग मान रहे थे कि हरियाणा राज्य तो BJP के हाथों से गया, लेकिन उसी में ही इतनी बड़ी जीत, सत्तावन साल का रिकॉर्ड BJP ने तोड़ दिया और इस कदर जीत हासिल की है। इसके कई सारे कारण हैं और कहीं ना कहीं Congress इसमें ओवर कॉन्फिडेंस के चलते पिछड़ गई है। मैं आपको आगे कारण बताऊंगी, लेकिन आप ये नंबर देख लीजिए। अब मैं बढ़ती हूं जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में देखिए नेशनल कॉन्फ्रेंस, उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला की पार्टी ने भी सबको चौंका दिया है कि किस कदर 42 सीट्स आ जाती हैं, BJP की 29 सीट्स, Congress की महज 6। वैसे तो Congress और जेकेएन का गठबंधन है, लेकिन इस गठबंधन में सबसे ज्यादा जो घाटा हुआ है वो Congress को ही हुआ है, 6 पे सिमट गई है। पीडीपी देखिए 3 पे सिमट गई है, जेपीसी 1 और जो ये निर्दलीय हैं वो 7 हैं। हालांकि अभी इनमें पोस्ट अलायंस क्या होता है ये भी एक बड़ा सवाल है, जब सरकार बनती है उसके बाद क्या होगा, लेकिन अभी जो तस्वीर दिख रही है वो आपके सामने है। इसी बीच एक बड़ी खबर आ गई है, इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर आंकड़े अपडेट हो गए हैं। आप देख सकते हैं Bharatiya Janata Party 48 seats, Indian National Congress 37 seats, independent 3 और इंडियन नेशनल लोकदल 2 सीटें। इसी बीच Congress ने अब नए आरोप लगा दिया है। Congress ये कह रही है कि भैया धांधलेबाजी हुई है, फिर से एक बार EVM में गड़बड़ी सामने आई है, लेकिन जम्मू कश्मीर में जो हमको यानी इंडिया गठबंधन को जो भारी बहुमत मिला है उसके लिए हम आप सबका धन्यवाद करते हैं। लेकिन हरियाणा के संदर्भ में हम चुनाव आयोग से लगातार शिकायत कर रहे हैं, उसके बाद भी 3-4 जिलों में EVM को लेकर बेहद गंभीर मामले सामने आए हैं, हम ये सारी शिकायतें चुनाव आयोग के सामने पेश करेंगे, जयराम रमेश का ये कहना है। और देखिए सबूत क्या दे रही है Congress. पवन खेड़ा बताते हैं कि हिसार, महेंद्रगढ़ और पानीपत जिलों में लगातार शिकायतें आ रही हैं कि यहाँ EVM की जो बैटरी है वो 99% थी। इन जगहों पर Congress को हराने वाले नतीजे आए हैं। वहीं जिन मशीनों को नहीं छेड़ा गया, जिसमें नॉर्मल वोटिंग हुई है, उनकी बैटरी 60% या 70% थी, वहां पर हमें जीत मिली है। तो ये जो EVM में बैटरी परसेंटेज इधर से उधर हुआ है और इस कदर जो बड़े आरोप चुनाव आयोग पे लग रहे हैं कि चुनाव आयोग मिला हुआ है, Congress तो यही कह रही है हम इन सारी शिकायतों को लेकर चुनाव आयोग जाएंगे। ये तंत्र की जीत और लोकतंत्र की हार है, हमें इसे स्वीकार, यानी हरियाणा के चुनावों को Congress स्वीकार नहीं करती है। बड़े आरोप Congress की तरफ से पूरी पीसी करते हुए आप एक बार ये बाइट भी सुनिए।
हरियाणा में चुनाव हुआ जिसके नतीजे बिल्कुल अप्रत्याशित हैं और यहां तक कि यह भी कहेंगे कि अस्वीकार्य हैं। जिस तरह की शिकायतें लगातार आ रही हैं, अभी हम जयराम रमेश जी और मैं जिस कमरे में बैठे थे वहां भी लगातार शिकायतें हमारे नारनौल के कैंडिडेट राव नरेंद्र सिंह हो गए या पानीपत के कैंडिडेट हो गए, तीन जिलों से हिसार, महेंद्रगढ़, पानीपत, यहां से लगातार शिकायतें आ रही कि कैसे बैटरीज जो मशीन की थी वो 99% थी और जिन बैटरी, जिन मशीनों की बैटरीज 99% थी उन मशीनों में नतीजा एक आया, हमें हराने वाला नतीजा आया, और जो मशीनें नहीं, जिनको छेड़ा गया, जिनकी बैटरी 60-70% जो स्वाभाविक है होनी चाहिए थी, उसमें हम जीत रहे हैं हमारे कैंडिडेट। तो हम ये सारी शिकायतें इकट्ठी कर रहे हैं। हमारे कैंडिडेट्स ने वहां रिटर्निंग ऑफिसर्स को शिकायतें दी हैं और दे रहे हैं अभी, लेकिन आने वाले कुछ दिनों में ये सारी शिकायतें लेकर हम चुनाव आयोग में जल्दी ही जाएंगे और अपनी शिकायत वहां दर्ज कराएंगे। इस तरह का नतीजा कहीं भी धरातल पे नहीं दिख रहा था। आप लोग भी गए, हम लोग भी गए, सब घूम रहे थे, कोई ये नहीं मान सकता कि हरियाणा में इस तरह का अप्रत्याशित नतीजा आएगा। हम सब अचंभित हैं। ये अगर एक लाइन में इसको कहा जाए तो ये तंत्र की जीत है और लोकतंत्र की हार है। हम इसे स्वीकार नहीं कर सकते।
तो सुना आपने कि Congress का क्या कहना है, लेकिन इस पर इलेक्शन कमीशन का भी जवाब आ गया। इलेक्शन कमीशन ये कह रहे हैं कि ये जितने भी आरोप Congress लगा रही है, जयराम रमेश ने लगाए हैं, हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, वो सरासर गलत है। देखिए, approx 25 rounds across all constituencies are being updated every 5 minutes, counting is being done as per statutory provisions. यानी ये जो Congress जितने भी आरोप लगा रही है वो गलत है और हम इसको स्वीकार नहीं करते हैं। तो आपने देखा कि इसको कैसे पूरी तरीके से पलटा गया है और अब ये बात आगे जाएगी, कैसे इलेक्शन कमीशन पे Congress ने कह दिया है कि भैया हम तो जाएंगे और हम स्वीकार नहीं करते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये वो पार्टी वाइज वोट शेयर है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूं। ये हरियाणा का ग्राफ है। अगर आप इसमें देखेंगे, कुछ आपने ऐसे शोज देखे होंगे या आर्टिकल्स पढ़े होंगे जिसमें यह कहा जा रहा है कि कैसे हरियाणा में हार कर भी जीत गई Congress. ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि आप वोट परसेंटेज देखिए, Congress का वोट परसेंटेज है 39.05 परसेंट। याद रखिए, एक बार फिर दोहरा रही हूं, Congress का वोट परसेंट है 39.5 परसेंट और BJP का है 39.87 परसेंट, यानी महज एक, अगर मैं राउंड फिगर में लेती हूं, एक परसेंट का डिफरेंस है। और आपको पता है एक परसेंट कहां गया है? ये आम आदमी पार्टी के पास गया है। यानी आम आदमी पार्टी का वोट शेयर है 1.79 परसेंट। यानी इसमें साफ दिख रहा है कि Congress पार्टी का जो वोट काटा है वो आम आदमी पार्टी ने काटा है। अगर कहीं ना कहीं Congress और आम आदमी पार्टी एक साथ लड़ते तो अभी स्थिति बहुत अलग होती। देखिए एक परसेंट से कितना अंतर आ गया है। आप देख सकते हैं कि Congress ने वोट परसेंटेज के मामले में BJP को टक्कर दी है और देखिए आम आदमी पार्टी का अलग होना, तो ये Congress पार्टी के लिए संदेश है कि अगर इंडिया गठबंधन में आप लोग अलग अलग लड़ोगे और एक साथ नहीं आओगे तो इसी कदर BJP फायदा उठाएगी और आप लोग ऐसे ही जीते हुए राज्यों को ऐसे ही गंवाते रहोगे। आगे बढ़िए, यह है जम्मू कश्मीर का पूरा का पूरा नक्शा। और देखिए जो जम्मू इलाका है आपको दिख रहा होगा ये BJP ने अपने कब्जे में ले लिया। ये जो लाल में आपको दिख रहा है ये पूरा है एनसी यानी उमर अब्दुल्ला की पार्टी। कैसे नेशनल कॉन्फ्रेंस ने मोस्टली इलाका अपने अंडर ले लिया है। और जो बीच में आपको ब्लू दिख रहा है वो है Congress. तो देखिए इस कदर सारे के सारे मैं आपको ग्राफ दिखा रही हूँ। और अगर जम्मू कश्मीर का भी आपको ग्राफ दिखाती हूँ तो आप देख सकते हैं कि कैसे Congress है 11.97 परसेंट, जम्मू कश्मीर जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है वो है 23 परसेंट और BJP है 25 परसेंट। यानी वोट शेयर के मामले में देखें तो महज दो या तीन परसेंट का फर्क है BJP और जेकेएन यानी जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस में। और अब देखिए हरियाणा के VIP चेहरों और सीटों पर आखिरकार क्या हुआ। BJP Nayab Saini जीत गए, पहले वो पिछड़ रहे थे लेकिन तकरीबन 16,000 वोटों से जीत चुके हैं। और Congress के मेवा सिंह हार चुके हैं, उनकी तस्वीर में दिखा रही हूं। और 2019 में Congress के मेवा सिंह जीते थे, तो Nayab Singh Saini के लिए तो बहुत बड़ी जीत हो गई कि हारा हुआ राज्य जिसमें हर Exit Poll ये कह रहा था कि भैया BJP तो इस बार हरियाणा में हारने वाली है, लेकिन Nayab Singh Saini देखिए जिता गए। और ये आपको पता है कि पहले खट्टर थे सीएम, उनको बदला गया और फिर इनको लाया गया, यानी 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी से Nayab Singh Saini लड़ लिए। फिर देखिए Congress Bhupinder Singh Hooda जीत गए, भाई इनकी बड़ी जीत है, लेकिन पार्टी के लिए बड़ी हार है। कहीं ना कहीं इनके हट के आगे Congress को नुकसान हुआ है। खुद तो जीत गए 71,000 वोट से, BJP की मंजू हुड्डा हार गई हैं। और 2019 में भी मैं आपको बता दूं हुड्डा ही जीते थे, लेकिन जो इनके बीच में Kumari Selja के बीच में तनातनी हुई, जो इन्होंने पूरी तरीके से अपना दबदबा, चाहे वो सीटें देने में हो, चाहे वो कैंडिडेट्स चुनने में हो, चाहे वो प्रचार करने में हो, वो जो सारा बताया है, तो कहीं ना कहीं Congress के लिए बहुत बड़ा एक धब्बा बन गया। और देखिए Congress की स्थिति, देखिए Congress की विनेश फोगाट जीत गई हैं। विनेश फोगाट की जीत 6000 वोटों से हुई है, और ये जीत कहीं ना कहीं BJP के लिए एक बहुत बड़ी हार है, क्योंकि आपको पता है विनेश फोगाट ने किस तरीके से ओलंपिक में उनके साथ हुआ, पूरे देश में उनके लिए सिंपैथी जगी, कैसे उन्होंने नरेंद्र मोदी पर यह आरोप लगाया कि उनका मेरे पास फोन आया था लेकिन मैंने नहीं उठाया, कैसे उन्होंने आरोप लगाया कि Congress की कैसे Congress मेरे साथ है और BJP हमेशा मेरे खिलाफ रही है, कैसे वो सड़कों पर थी। तो अगर विनेश फोगाट जीत जाती हैं तो ये बड़ी जीत है Congress के लिए भी। और देखिए BJP के कैप्टन योगेश बैरागी हार गए और 2019 में जेजेपी के अमरजीत ढांडा जीते थे और इस बारी मैं आपको बता दूं वो हार चुके हैं। और देखिए कि कितनी बड़ी बात है कि विनेश फोगाट पहली बार चुनावों में उतरती है और दिग्गजों को हरा देती है, जहां पर Congress सरकार नहीं बना पाती। इसी बीच बृजभूषण कहते हैं कि भाई मेरा नाम लिया है इसलिए विनेश फोगाट जीत गई हैं। अभी मैं आपको आगे बताऊंगी। इधर कहना है बृजभूषण का कि पूरी की पूरी Congress पार्टी को ले डूबी विनेश फोगाट, खुद जीत गई। खुद को तो जीतना ही था क्योंकि उनको हर जगह सिंपैथी मिली हुई थी, लेकिन विनेश फोगाट की ये बड़ी जीत है। फिर आगे बढ़िए, Congress के गोकुल सेतिया जीत गए हैं। कहां से जीत गए हैं वो? सिरसा से जीत गए हैं, 7000 वोट से जीत गए हैं। और एचएलपी के गोपाल कांडा हार चुके हैं, 2019 में गोपाल कांडा जीते थे, आप ये देख सकते हैं। और ये बड़ी जीत इसलिए है Congress के लिए क्योंकि जो गोपाल कांडा है उनको कहीं ना कहीं BJP ने समर्थन दिया था, BJP ने अपना कैंडिडेट हटा के गोपाल कांडा को समर्थन दिया था, लेकिन फिर भी Congress यहां पर जीत चुकी है। अटेली में BJP की आरती राव चुनाव जीत गई हैं, इंद्रजीत राव की बेटी हैं। हिसार में निर्दलीय सावित्री जिंदल जीत गई है, देश की सबसे अमीर महिला है ये, और BJP से इन्होंने बगावत कर दी थी। इन्होंने कहा था BJP को सिर्फ एक टिकट चाहिए, लेकिन BJP ने नहीं, नहीं दी क्योंकि ये एक तो बहुत ही इनकी उम्र हो गई है, तो BJP ने मना कर दिया, लेकिन उसके बाद भी निर्दलीय लड़ी और आज जीत गई है। और आपको बता दूं नवीन जिंदल की मां है ये, और कहीं ना कहीं ये जो नवीन जिंदल का फैक्टर है ना वो भी इसमें काम आया है। फिर देखिए नूह की तीनों सीटों पर Congress की जीत हुई है और कोई छोटे मोटे 2000-3000 वोटों से नहीं हुई है, तकरीबन आप देखिए ये 98,000 वोटों के अंतर से जीते हैं मामन खान। आफ्ताब अहमद 46,000 वोटों से जीते हैं। देखिए बड़ी जीत दर्ज की है नूह में तीनों सीटों पर Congress ने, और आप सबको पता है कि नूह में किस तरीके से दंगे हुए थे और देखिए आज उसका नतीजा सामने है। उचाना में जेजेपी के Dushyant Chautala हार गए और आपको पता है कि जो यहां से BJP जीती है वो कितने 32 वोटों से जीती है, महज 32 वोटों से। खैर Dushyant Chautala तो बहुत ही नीचे रहे हैं, इनका तो राजनीतिक का जो करियर है वो डूब ही चुका है, पता चल रहा है जेजेपी जीरो है, एकदम एकदम जीरो है। तो जेजेपी तो ले ही मतलब खुद को जो है इसमें तो ये भी आरोप लग रहे हैं BJP के ऊपर कि BJP जिस पार्टी के साथ गठबंधन करती है वो इसी तरीके से डूब जाती है, चाहे वो पीडीपी हो चाहे वो जेजेपी हो। तो देखिए इसमें साफ दिख रहा है चौटाला परिवार का राजनीति जो है इस चुनाव में खत्म होते हुए दिख रही है, लेकिन फिर भी इस सीट को BJP ने महज 32 वोटों से जीता है। तो देखिए एक एक वोट की कितनी ताकत होती है। अंबाला कैंट से BJP के अनिल विज जीत चुके हैं, शुरुआती दौर में मैं आपको बता दूं पीछे चल रहे थे। कैथल से Congress के रणदीप के बेटे आदित्य सुरजेवाला जीत गए हैं। रणदीप सुरजेवाला के लिए बड़ी जीत है क्योंकि उनके बेटे जीत गए हैं। इस पूरे के पूरे तूफान में जिसमें Congress नहीं जीत पाई उसमें भी रणदीप सुरजेवाला के बेटे जीत चुके हैं, बड़ी चीज है। और अब देखिए हम जम्मू कश्मीर के VIP चेहरे और सीटों पर आ गए हैं। उमर अब्दुल्ला दो सीटों से लड़ते हैं, दोनों से जीत जाते हैं और उनकी पार्टी देखिए आप, सबसे बड़ी पार्टी बन जाती है। आरोप तो अब ये भी लग रहे हैं कि कहीं पोस्ट अलायंस ऐसा कुछ ना हो जाए कि Congress जो महज छह सीटें जीती है उसका हाथ छोड़ दे और भैया वो केंद्र के साथ मिलकर अपनी अलग ही राजनीति चलाए। खैर अभी ऐसा कुछ आया नहीं है, बहुत सारी सियासी गलियारों में तस्वीरें अभी चल रही है, पोस्ट अलायंस क्या होगा। Mehbooba Mufti की बेटी इल्तिजा हार चुकी, उन्होंने पोस्ट करके अपनी जीत, अपनी हार को जो है स्वीकार भी कर लिया है। फिर देखिए सबसे बड़ा जो घाव मिला है BJP को, नौशेरा के BJP अध्यक्ष रविंद्र रैना हार गए। फिर वो इतने नाराज हो गए अपनी जीत, अपनी हार से कि उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया। डोडा से आम आदमी पार्टी, मतलब आम आदमी पार्टी ने जम्मू कश्मीर में अपना खाता खोला है। अरविंद केजरीवाल ने मेहराज मलिक से बात भी की है कि कैसे आम आदमी पार्टी हरियाणा में तो बंटाधार हो गया, हरियाणा का बेटा अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर आ जाता है लेकिन एक भी सीट नहीं ला पाता है हरियाणा में, तो आम आदमी पार्टी के लिए बहुत बड़ी बात है। इधर कहीं ना कहीं हीरोइक कैटेगरी से निकल के आ रहे हैं, तो हरियाणा में बिल्कुल ही हरियाणा का बेटा जो अरविंद केजरीवाल अपने आप को कहते हैं, तो शायद जनता ने वो एक्सेप्ट नहीं किया। तो देखिए महराज मलिक आम आदमी पार्टी से डोडा से जीत चुके हैं। और देखिए तीसरे पर हम आ जाते हैं, किन कारणों से पलटे जम्मू कश्मीर के नतीजे। देखिए मैं आपको बता दूं, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस को जो इतना भारी वोट मिला है वो कहीं ना कहीं इसलिए मिला है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने मैनिफेस्टो में ये कहा था कि भैया हम आर्टिकल 370 वापस ले आएंगे। आपको पता है केंद्र के समर्थन के बिना पॉसिबल नहीं है और ये आना ये बहुत ही लंबा प्रोसेस है, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में लिखा। तो क्या वो ऐसा कोई रेजोल्यूशन पास करेंगे? और देखिए अभी क्योंकि ये जो आर्टिकल 370 उन्होंने सिर्फ लिखा और कहीं ऐसा तो नहीं कि वहां के जो लोग हैं उन्होंने इसी चीज के समर्थन में वोट कर दिया जो इतने भारी बहुमत के साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस जीती है। फिर उन्होंने ये भी कहा था कि स्टेटहुड हम वापस लेकर आएंगे। तो आप देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में कितने उलट चुनाव आए हैं और कैसे फैक्टर्स पे उधर वोटिंग की गई है। क्या BJP के साथ गठबंधन पीडीपी को ले डूबा? ये मैं आपको पहले बता रही थी कि पीडीपी की इतनी कम सीटें, मतलब एकदम से आप खत्म ही समझिए। तो क्या BJP से जो उसने पिछली बारी गठबंधन किया था फिर तोड़ दिया था, कहीं यही चीज तो Mehbooba Mufti को ले नहीं डूबी कि वो BJP के साथ कैसे चली गई? क्या BJP के साथ जो भी कोई गठबंधन करता है उसके साथ ऐसा ही होता है? देखिए राहुल छह पर सिमटे, छह सीटों पर Rahul Gandhi यानी Congress सिमट गई। तो अब दो फैक्टर हैं, या तो गठबंधन उनको काम आया, इंडिया सरकार बन रही है, या फिर उनको ये गठबंधन काम नहीं आया क्योंकि वो एकदम ही खाली हो गई जम्मू कश्मीर में। Congress का वजूद ही आप देखिए सिर्फ छह सीटों पर सिमट गए हैं। तो दोनों फैक्टर हो सकते हैं कि या तो ये राहुल का एक मास्टर स्ट्रोक कह सकते हैं या उनकी एक हार कह सकते हैं। BJP ने सफलतापूर्वक कराया चुनाव, BJP को भी हमको कुछ क्रेडिट देना पड़ेगा। जम्मू कश्मीर में आपको हालात पता है कैसे हैं। तो अब जो ये दस साल के बाद BJP ने, आपको पता है कि किस तरीके से तीन सौ सत्तर हटा, किस तरीके से लद्दाख अलग हुआ, किस तरीके से केंद्र शासित प्रदेश बना, किस तरीके से वहां पर आतंकवाद से जुड़े हमने कितने किस्से सुने। लेकिन अब जो बिना कोई भी बड़ी एक्टिविटी के जम्मू कश्मीर में चुनाव हुआ, सफलतापूर्वक हुआ, तो ये भी आपको BJP को क्रेडिट देना पड़ेगा कि सफलतापूर्वक सब कुछ कराया बिना किसी दंगे फसाद के। तो एक ये बात है। फिर देखिए अट्ठानवे परसेंट मुसलमानों वाली एक सीट पर BJP सिर्फ 1100 वोट से हारी। तो ये कहीं ना कहीं BJP के लिए भी बड़ा फैक्टर है कि मुसलमानों वाली जो सीट है उसमें महज 1100 वोटों से हारी। तो मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे कि कैसे Congress के लिए बहुत बड़ी जीत है, लेकिन BJP के लिए भी बहुत बड़ी हार नहीं है, क्योंकि आपको पता है कश्मीर घाटी में कभी भी BJP को वोट नहीं मिल पाए हैं। इनफैक्ट उन्होंने अपने कैंडिडेट्स भी उधर नहीं उतारे थे, वो तो खुद ही इंडिपेंडेंस के भरोसे थी कि भैया इंडिपेंडेंट निर्दलीय जो भी है अगर वो सीटें जीत लेंगे तो उनको हम अपने साथ कर लेंगे। तो कश्मीर घाटी से BJP को एक्सपेक्टेशंस भी नहीं थी, उनको सिर्फ जम्मू रीजन से एक्सपेक्टेशंस थी और उसमें कहीं ना कहीं वो साबित भी देखिए, कुछ जो ये जम्मू के मैं आपको क्षेत्र बता रही हूँ उसमें BJP ने रिटेन भी किया है। नए कश्मीर का वादा नहीं दिला पाया वोट, पूरा का पूरा BJP ने वादा किया था कि हम नया कश्मीर बनाएंगे। आपको पता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह कितने अग्रेसिव रहते हैं जम्मू कश्मीर के लिए, लेकिन वो सारी चीजें BJP को वोट नहीं दिला पाई। फिर देखिए नौकरियों का वादा रहा अधूरा, बोला था कि भैया आर्टिकल 370 हट जाएगा तो फिर हम नौकरी लाएंगे, इधर बिजनेस लाएंगे, इधर ये करेंगे, लेकिन खास असर दिखा नहीं। और अब वोटिंग में हमें पता चल रहा है कि जिस तरीके से वहां की ही पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो सरकार बनी है, तो जनता का मैंडेट साफ है कि भैया वहां की जो रीजनल पार्टी है हम तो वहीं के साथ है। सहयोगी भी नाकाम रहे निर्दलीय, जो जो BJP उम्मीद कर रही थी कि जो अपने निर्दलियों को उन्होंने पूरा का पूरा सपोर्ट दिया था कश्मीर घाटी में वो चुनाव जिता लाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। देखिए अब चौथा, हरियाणा के नतीजों में उलटफेर क्यों, BJP ने लगाई जीत की हैट्रिक। देखिए सत्तावन साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी पार्टी ने तीन टर्म तक लगातार जीत दर्ज की है। आपको पता है 2014 में भी BJP जीती, 2019 में भी जीती और अब 2024 यानी 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी से लड़ गई BJP और हैट्रिक लगा दी है। सीएम बदलने वाला गुजरात फॉर्मूला हिट। आपको पता है कि कई ऐसे दूसरे राज्य भी हैं, चाहे आप उत्तराखंड ले लीजिए, त्रिपुरा ले लीजिए, कर्नाटक ले लीजिए, यही BJP ने फॉर्मूला लगाया गुजरात के साथ कि भैया एंटी इनकम्बेंसी है, सीएम बदलो और उसके बाद नया सीएम लाओ और उसके बाद चुनाव जीत जाओ। और इधर भी ऐसा ही हुआ कि सब लोग सोच रहे थे कि जो Nayab Singh Saini वाला मुंह है ये BJP को ले डूबेगा, गुजरात में तो चल जाएगा, यहाँ नहीं चलेगा, और देखिए चल गया, सत्तावन साल का रिकॉर्ड टूट गया। BJP ने 67 परसेंट मौजूदा सीटें रिटेन की, 22 नई सीटें जीती है। देखिए बड़ा आंकड़ा BJP के लिए। जाटों के गढ़ में BJP ने 9 नई सीटें जीती है। ये जो जाट वर्सेस गैर जाट फॉर्मूला था ना, ये बहुत अच्छी से हरियाणा में काम कर गया। Congress 50 परसेंट मौजूदा सीटें हारी और 19 नई सीटें जीती, यानी जो पहले से जीती थी उसको हार गई, लेकिन 19 नई सीटें जीती हैं। तो इस कदर मैं आपको जो है एनालिसिस बता रही हूँ। जेजेपी का जन जन आधार टूट गया है, ये मैं आपको बता चुकी हूँ। जेजेपी का अब कोई वजूद वहां पर नहीं बचा है। BJP को इससे फायदा मिला है, क्योंकि अगर जेजेपी हट गई है तो BJP को भी इससे कहीं ना कहीं उधर का वोट BJP को मिल गया। Congress की 70 सभाओं पर BJP की 150 रैलियां भारी पड़ी। और आपको ये मानना पड़ेगा देखिए कि हर किसी को, चाहे वो Exit Poll ले लीजिए, चाहे वो बड़े बड़े वरिष्ठ पत्रकार मीडिया के ले लीजिए, किसी को ऐसा अंदाजा नहीं हुआ कि हरियाणा जिसमें BJP में इतनी बगावत हुई, जिसमें कहीं ना कहीं पहलवानों का मुद्दा भी आता है, किसानों का मुद्दा भी आता है, फिर विनेश फोगाट भी Congress के साथ चली जाती है, उसमें BJP इतना अच्छा प्रदर्शन कर लेगी। तो आपको मानना पड़ेगा कि जमीन पर जमीन पर BJP कमाल कर गई और ये कहना लाजमी है कि सच में चुनाव जमीन पर लड़े जाते हैं, सोशल मीडिया पर आसमान में नहीं लड़े जाते हैं। और मैं आपको एक चीज बता दूं कि अगर आपको लगता है कि लोकसभा में, Congress के लिए मैं बात कर रही हूं, कि लोकसभा में आपने 5 सीटें BJP से छीन ली तो आप ओवर कॉन्फिडेंस में आ गए। आपको लगा कि आपने विनेश फोगाट को अपनी तरफ ले लिया तो आप ओवर कॉन्फिडेंस में आ गए। आखिरकार जमीन पर क्या हुआ आपके सामने। जैसे कि मैं आपको बता रही थी कि 70 सीटों पर हुड्डा के पसंद के उम्मीदवार, शो के शुरुआत में भी मैंने आपको बताया था, ये जो हुड्डा का हट है ना, ये कहीं ना कहीं Congress को ले डूबा। चुनाव प्रचार में भी साफ दिखा था हुड्डा का ये हट। और देखिए चुनाव प्रचार के बीच कैसे आपको पता है Kumari Selja खटपट का ये जितना भी पूरा रहा कि इधर रैली में नहीं जाना है, बीच में दिल्ली पहुंच जाती है और फिर कहीं ना कहीं BJP भी ऑफर दे देती है Kumari Selja को कि हमारे पास आ जाओ, और इन दोनों की आपस में खटपट हो जाती है, इनके गुट बन जाते हैं, पता चलता है कि सीएम के लिए लड़ाइयां हो रही हैं। तो देखिए जो आपसी कलह है ना, ये पूरी पार्टी को ले डूबी और कहीं ना कहीं Congress को बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। हुड्डा का एमपी के कमलनाथ जैसा हाल हो गया। आपको पता है ना एमपी में क्या हाल हुआ था, कमलनाथ, दिग्विजय, इन सब की जो लड़ाई थी, और कमलनाथ जिस तरीके से कह रहे थे कि भाई मेरे बलबूते पूरा का पूरा चुनाव निकल जाएगा, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया ना। हुड्डा का भी कहीं ना कहीं एमपी के कमलनाथ जैसा हाल हो गया है। और देखिए अखिलेश यादव का होगा यूपी में फायदा, इसके मैं आपको दो कारण बताती हूँ। हरियाणा में क्योंकि आपको पता है कि सहयोगी दल हरियाणा में अखिलेश यादव यानी जो सपा है उनका ज्यादा प्रभाव नहीं है और Congress ने उनको सीटें भी नहीं दी, और इसी कदर उन्होंने अखिलेश यादव ने बड़ा दिल दिखाया कि चलो Congress जीत जाएगी, उनको हम सीटें दे देते हैं, हम बिल्कुल भी कोई नाटक नहीं करेंगे, लेकिन भैया नहीं जीत पाई। तो अब जब यूपी में बात आएगी तो अब अखिलेश यादव चढ़ेंगे कि आपने आपके सहयोगियों को ज्यादा सीटें नहीं दी, ज्यादा इक्वालिटी या जितनी भी सीटें देनी चाहिए थी, जितना आपको कॉम्प्लीमेंट करना चाहिए था आपने नहीं कराया, और देखो Congress के साथ क्या हो रहा है। तो कहीं Congress के लिए भारी तो नहीं पड़ रहा है कि अपने सहयोगियों को उतने इक्वली पावर नहीं देना, सीटें नहीं देना, और क्या इससे अखिलेश यादव को यूपी में फायदा होगा? वो अपनी जो नेगोशिएशन है वो और स्ट्रांगली Congress के आगे रख पाएंगे। ये देखिए आपको पता है यूपी में उपचुनाव है और अभी कुछ भी खेल हो सकता है। और आप एक बात बताइए कि जब हरियाणा जैसा राज्य जो कि हम सोच रहे थे कि इजीली Congress ले जाएगी, जब उसमें इतना बड़ा खेला हो गया तो फिर यूपी में तो फिर भी अभी जो सरकार है वो BJP की है, तो कितना बड़ा खेला हो सकता है। हरियाणा में Congress का वोट परसेंट टक्कर का रहा, मैं आपको बता चुकी हूं। और फिर देखिए बृजभूषण ने क्या कहा, मैं अभी बाइट भी सुना दूंगी कि मेरी वजह से विनेश फोगाट जीती है, और तो और विनेश फोगाट खुद तो जीती, मैं महान आदमी हूं क्योंकि मेरे नाम से जीत गई, लेकिन पूरी पार्टी को डुबा गई। और देखिए सैनी की भी बाइट सुनाती हूँ और मोदी ने भी सैनी को क्या कॉन्ग्रेचुलेट किया है वो भी देख लीजिए।
इसका मतलब हम महान आदमी हैं। अगर हमारा नाम लेकर के वो जीत गई तो बहुत अच्छा है, हम महान आदमी हैं, कम से कम मेरे नाम में इतना दम तो है कि हमारा नाम लेकर के उनका नैया पार हो गई। लेकिन नैया तो पार हो गई, लेकिन Congress को तो डुबो दिया।
हुड्डा साहब तो डूब गए, प्रियंका जी तो डूब गई, राहुल बाबा का क्या होगा? वो तो जीत गई, लेकिन बड़े सपने सजोए थे हरियाणा को लेकर के, क्या हुआ? वो जहां जहां जाएगी सत्यानाशी होगा।
आपको जलेबी खिलाएंगे। मेरी मेरे मेरे गोहाना की जलेबी पूरे देश में मशहूर है, वो आपको खिलाऊंगा। जब मोदी जी का आशीर्वाद सिर पर हो, अमित शाह जी का आशीर्वाद सिर पर हो और हमारे जगत प्रकाश नड्डा जी का आशीर्वाद सिर पर हो और जब ठाकुर राजनाथ सिंह जी का आशीर्वाद सिर पर हो, मनोहर लाल जी का आशीर्वाद सिर पर हो, तो फिर दिक्कत नहीं आती, फिर हम आगे बढ़ाएं।
अच्छा, क्योंकि हम कुछ पॉइंटर्स की बात कर ही रहे हैं कि देशव्यापी इसका असर क्या पड़ेगा, मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं आपके लिए। और देखिए अभी जो हुए, कहां पर चुनाव हुए, हरियाणा जम्मू कश्मीर में। आपको पता है इसी साल महाराष्ट्र में भी चुनाव है, झारखंड में भी चुनाव है, यूपी उपचुनाव भी होंगे, फिर आगे दिल्ली बिहार के। तो अगर इधर इतना बड़ा खेला हो गया है कि आपने प्रेडिक्ट कुछ किया, आपको लगा कुछ, लेकिन हो क्या गया, तो आपको देखना पड़ेगा BJP कितने स्ट्रांगली या तो आगे आएगी या Congress को अपनी गलती का एहसास होगा और वो स्ट्रांगली इन राज्यों पे जमीन पर फोकस करेगी। फिर देखिए Congress की बड़ी हार है और मैं आपको बता दूं आरएसएस का रोल हरियाणा में बहुत प्रोमिनेंट है। कई वरिष्ठ पत्रकार आज जो हमारे साथ बैठे हुए थे उन्होंने ये बताया है कि जो आरएसएस ने घर घर जाके BJP के लिए हरियाणा में वोट मांगे, कहीं ना कहीं दमदार रहे हैं। और देखिए ये पॉइंट मैं आपको बता चुकी हूँ कि इंडिया गठबंधन जितना अलग थलग रहेगा उतना ही उसको नुकसान होता रहेगा और BJP को फायदा होता रहेगा। और तो और एक और फैक्टर, दलितों ने भी इस बार BJP को वोट किया है। लोकसभा चुनाव में आपको पता था कि हम कह रहे थे और हर कोई कह रहा था और आंकड़े कह रहे थे कि दलितों ने कैसे इंडिया गठबंधन की तरफ वोट किया है, लेकिन इधर ही उल्टा हो गया, इधर BJP के साथ चलेगा दलित। फिर देखिए यादवों ने किया BJP को वोट, इधर हरियाणा में जो यादव थे उन्होंने BJP को वोट किया है। तो क्या ये संदेश देता है कि यूपी के यादव का मूड क्या रहने वाला है, क्या कहीं वो भी BJP के साथ हो लेंगे? फिर देखिए आपको पता है राहुल ने अमेरिका जाके एक बयान दिया था कि अगर ऐसी कोई स्थिति बनती है, हम बहुत पावर में आते हैं तो आरक्षण हटा देंगे। फिर देखिए यही घूम गया पूरा का पूरा मामला। जैसे आपको पता है ना लोकसभा में BJP के साथ हुआ था 400 पार वाला कॉन्फिडेंस और उसके बाद कैसे सिमट गई थी। तो ये कहीं ना कहीं आप देखिए राजनीति में ओवर कॉन्फिडेंस आपको लेकर डूब जाता है। और देखिए इसमें यह भी मानना पड़ेगा कि जितने भी बड़े बड़े एनालिस्ट हैं, चाहे वो पॉलिटिकल एनालिस्ट हो, चाहे वो मीडिया एनालिस्ट हो, चाहे वो एजेंसीज हो, Exit Poll आपको पता है तीन बार फेल हुए हैं, एक बार नहीं। आपको याद होंगे अभी लोकसभा 2024 के जो थे उसमें BJP की इतनी भारी हार थी, माफ कीजिएगा भारी जीत थी, लेकिन वो पलट गया, तो एक बार उधर Exit Poll फेल हो गया। फिर देखिए एमपी छत्तीसगढ़ विधानसभा, उसमें भी कहीं ना कहीं फेल, फेल हो गया। और अभी हरियाणा और जम्मू कश्मीर में भी जो प्रिडिक्ट किया गया था वो भी कहीं ना कहीं। और अब देखिए हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे 2019 के मैं आपको आपके रिवीजन के लिए बता देती हूँ। BJP 40 लाई थी, Congress 31 लाई थी, 31 लाई थी, जेजेपी 10 लाई थी, आईएनएलडी 1 और अदर्स 1। तो आप इधर देखेंगे कि जेजेपी तो एकदम जीरो पर सिमट गई है। अब BJP ने अपने पिछले वाले रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया है। 2014 में देखिए BJP 47, यानी 2014 और 2019 से बड़ी जीत हासिल की है। तो देखिए कितना बड़ा रिकॉर्ड तोड़ दिया है। आईएनएलडी 19, Congress 15 और अदर्स के खाते में 9। जम्मू कश्मीर भी देख लीजिए, पीडीपी 28, BJP 25, जेकेएनसी 15, Congress 12, अदर्स 7। Congress इस बार 6 पर सिमट गई और जेकेएनसी सबसे बड़ी पार्टी बन गई। तो आप देखिए कैसे पिछले चुनावों से कितना अंतर आ गया है। और देखिए अभी एक और नया खेल सामने आ रहा है कि जम्मू कश्मीर में एक नियम है जिसमें गवर्नर 5 विधायकों को मनोनीत करते हैं। अच्छा, विपक्ष ये आरोप लगा रहा है कि जो 5 मनोनीत किए हैं वो उन्होंने सारे के सारे BJP की तरफ से कर दिए और BJP और उसमें से इंडिपेंडेंट भी, तो वो पांचों के पांचों BJP के पक्ष में रहेंगे। तो ये जो कुल 90 सीटें हैं उसमें से 5 आप जोड़ देते हैं तो 95 हो गए, तो बहुमत का आंकड़ा हो गया 48। तो इस तरीके से खेल कर सकती है BJP, तो ये आरोप लग रहे हैं। फिर आगे देखिए, जो महज 6 कैंडिडेट्स जीते हैं जम्मू कश्मीर में Congress के, वो कौन-कौन से हैं मैं आपको बता देती हूँ कौन-कौन सी सीटें हैं। देखिए इधर राजौरी सीट है, अनंतनाग है, दुरू है, सेंट्रल यानी जो Congress के अध्यक्ष हैं वो जीत गए हैं। इन्होंने बिल्कुल भी जो है Congress की इज्जत बचा के रखी, क्योंकि Congress के अध्यक्ष होने के नाते अगर वो भी हार जाते तो Congress का मनोबल कितना टूट जाता। और ये वो 3 कैंडिडेट्स हैं जो कि पीडीपी के जीते हैं। और देखिए अब जो छोटी-छोटी पार्टियां ना, जो मैं आपको कह रही थी कि ये देशव्यापी असर होने वाला है, कैसे होने वाला है, देखिए इधर जो है हरियाणा इलेक्शन रिजल्ट के ट्रेंड्स को देखते हुए शिवसेना यानी उद्धव गुट की जो प्रियंका चतुर्वेदी है वो कहती है कि अब ये सोचना चाहिए Congress पार्टी को कि जो उसकी स्ट्रेटेजी है कि वो BJP से डायरेक्ट फाइट में जीत नहीं सकती है। ये खुद उद्धव की यानी Congress के जो सहयोगी है उद्धव गुट, उनकी खुद की एमपी ये कह रही है प्रियंका चतुर्वेदी कि Congress BJP से डायरेक्ट फाइट में नहीं जीत सकती, तो आपके जो सहयोगी है ना उनको आपको ध्यान देना ही पड़ेगा, वरना आप वीक हो जाओगे और पूरा ओवरऑल इंडिया गठबंधन को भी वीक कर दोगे। और महाराष्ट्र असेंबली इलेक्शन हम इसी बात पर लड़ेंगे। तो देखिए अभी से ही सहयोगियों ने अटैक करना शुरू कर दिया है। और देखिए उत्तराखंड सीएम पुष्कर धामी भी अपना पूरा का पूरा ये जो ह्यूज विक्ट्री हुई है उस पर बधाई देते हैं और बताते हैं किसानों जवानों ने भर दी हुंकार। आपको पता है कि अग्निवीर कितना बड़ा मुद्दा था, आपको पता है किसान कितना बड़ा मुद्दा है, आपको पता है पहलवान कितना बड़ा मुद्दा है, लेकिन इन तीन बड़े मुद्दे होने के बावजूद मतलब 6-7 फ्रंट पे BJP घिरी हुई थी, लेकिन देखिए इतिहास बदल देती है, सत्तावन साल का रिकॉर्ड तोड़ देती है, 2014 2019 से ज्यादा जीत दर्ज कर लेती है। तो कहीं ना कहीं ये जो दो लाइन है ना वो संदेश है देखिए कि जितने भी मुद्दे Congress ने हवा देने की कोशिश की उनको BJP ने संभाल लिया। फिर देखिए इधर नवीन जिंदल खुद कहते हैं कि प्रधानमंत्री के लीडरशिप के अंदर हमने बड़ी जीत हासिल की है, और जो पवन खेड़ा आरोप लगा रहे हैं ना वो सरासर गलत है। और इनका तो आदत है नाटक करने की, इनकी तो आदत है। मैं अभी आपको और कुछ BJP के बयान सुना दूंगी, वो तो कह रहे हैं कि Congress तो हमेशा रोती रहती है EVM खराब EVM खराब।
आगे देखिए कि Kumari Selja ये कहती हैं कि अब Congress पार्टी को इंट्रोस्पेक्ट करना पड़ेगा कि हम लोगों से कहाँ चूक हुई है। हमने Rahul Gandhi के मैसेज को हर घर हर गांव में पहुंचाने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी हम हार गए, तो आखिरकार ऐसा हुआ कैसे? यही वो Kumari Selja है जो आपको पता है सीएम की रेस में थी और कहीं ना कहीं इनका जो गुट था और हुड्डा का जो गुट था उनके बीच में लड़ाई थी। और देखिए बड़ा कारण रहा Congress की हार का यहाँ पर। और अब वो खुद कह रही हैं कि इसका जिम्मेदार कौन है, कुछ मुद्दों पर हमको साइलेंट, देखिए अभी भी कहीं ना कहीं तंज कसने की कोशिश है कि ये कहीं ना कहीं देखिए बड़ा प्रहार है, बड़ा संदेश है कि इसमें इसकी पूरी जो जिम्मेदारी है वो कौन लेगा। तो अब देखिए बड़ा सवाल है कि जम्मू कश्मीर में 10 साल बाद इंडिया की सरकार बन गई है, BJP ने हरियाणा में चौंका दिया है, आगे क्या होगा? और जो ये EVM वाली लड़ाई है वो अभी आगे कितना आगे जाएगी, Congress इसको कितना बड़ा मुद्दा बनाएगी, और तो और क्या अब जनता के लिए जो Exit Poll पर भरोसा है वो खत्म हो जाएगा, क्योंकि 3 लगातार चुनावों में ये फेल साबित हुए हैं और अब भारत में नया खेला, बड़ा खेला क्या होने वाला है, पोस्ट अलायंस क्या होगा, ये तो वक्त बताएगा। आपको क्या लगता है मुझे जरूर कमेंट करके बताइए। आप Rimjhim Ke 5 Points देख रहे थे, News24 देख रहे थे, मैं हूं Rimjhim Jethani, आपसे फिर मुलाकात होगी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।